दोस्तों, आज की दुनिया में अगर हम देखें तो एक हाई स्पीड इंटरनेट सभी लोगों की एक पहली ज़रूरत बन चुका है। लोग ज़्यादा से ज़्यादा समय अपने फेसबुक, व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम पर ऑनलाइन रहना चाहते हैं। ऐसे में 5G technology लोगों की ज़िंदगी को पूरी तरह से बदलने का दम रखता है। आज की इस वीडियो में हम 5G technology के बारे में ही बात करेंगे और जानेंगे कि कैसे 5G future को और ज़्यादा एक्साइटिंग बना सकता है। साथ ही हम 5G technology के बारे में भी जानेंगे, जहां पर हम बात करेंगे 5G NSA यानी कि नॉन स्टैंड अलोन 5G के बारे में और 5G SA यानी 5G stand alone technology के बारे में। तो दोस्तों, एक कंज्यूमर के तौर पर हमें ये समझने की ज़रूरत है कि फंडामेंटल डिफरेंस क्या है 5G non stand alone और 5G stand alone technology में। तो ये डिफरेंस ज़्यादा मुश्किल नहीं होगा आप सभी लोगों को समझने के लिए। जो non stand alone 5G technology है वो पहला स्टेज है 5G का, जहां पर हम नया 5G radio access network setup करते हैं एग्जिस्टिंग कोर 4G LTE network पर, यानी कि हम एग्जिस्टिंग 4G structure को ही यूज़ कर सकते हैं 5G को इम्प्लीमेंट करने के लिए, और इसे ही कहते हैं नॉन स्टैंड अलोन 5G। वहीं अगर हम 5G stand alone की बात करें तो यहाँ पर हम बिल्कुल ही नया 5G radio access network setup करते हैं 5G infrastructure पर, यानी कि हमें 5G network को इम्प्लीमेंट करने के लिए एक नया इंफ्रास्ट्रक्चर तो यहाँ पे तैयार करना पड़ेगा। अब दोस्तों, चाहे वो स्टैंड अलोन 5G technology हो या non stand alone 5G technology, दोनों ही तरीक़ों से हमें काफ़ी अच्छी स्पीड यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। लेकिन कुछ केसेस ऐसे हैं जहाँ पर हमें स्टैंड अलोन 5G की ज़रूरत होगी, for example driverless car application या वर्चुअल रियलिटी टेक्नोलॉजी, जहाँ पर हमें लेटेंसी बहुत कम चाहिए, वहाँ पर हमें स्टैंड अलोन 5G की ज़रूरत पड़ेगी। इसी के साथ ये भी ज़रूरी है कि ये दोनों टेक्नोलॉजी एक साथ मिलकर काम करें ताकि हमें अच्छा और पॉजिटिव यूज़र एक्सपीरियंस मिल सके। 5G technology को जल्दी से जल्दी इम्प्लीमेंट करने का सबसे अच्छा तरीका यही है कि एग्जिस्टिंग 4G LTE network को यूज़ करके नॉन स्टैंड अलोन 5G को इनिशिएट किया जाए। ऐसा करके हम 5G को जल्दी से जल्दी स्टार्ट कर सकते हैं और डे बाय डे जो हमारा डेटा कंजम्पशन बढ़ रहा है उसको भी हम पूरा कर सकते हैं। इससे यूज़र्स को भी अच्छी नेटवर्क स्पीड मिलेगी, साथ ही साथ अच्छा यूज़र एक्सपीरियंस भी यहाँ पे मिलेगा। हालांकि non stand alone 5G network से हमें ट्रू 5G का बेनिफिट्स तो देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन ये एक इम्पॉर्टेंट स्टेप होगा नेक्स्ट जनरेशन टेक्नोलॉजी की तरफ। इससे कमर्शियल 5G customers को भी काफ़ी बेनिफिट मिलेगा। वो अपने पायलट प्रोजेक्ट या फिर अर्ली स्टेज प्रोजेक्ट्स को टेस्ट कर सकते हैं।
जो आगे जाकर नए इनोवेटिव आइडियाज़ के लिए नए रास्ते खोलेगा। वहीं अगर हम स्टैंड अलोन 5G network की बात करें तो ये बिल्कुल ही नई टेक्नोलॉजी होगी जो नए इंफ्रास्ट्रक्चर पर तैयार होगी। स्टैंड अलोन 5G network से हमें machine to machine communication solution भी मिल पाएंगे, real time device to device networking possible हो पाएगा, ultra reliable low latency functionality system जैसे ऑटोनॉमस डिवाइसेस और next generation internet of things हम डेवलप कर पाएंगे। साथ ही हम commercial augmented and virtual reality को भी सच कर पाएंगे। दोस्तों, जो भी टेक्नोलॉजी मैंने आपको यहाँ पर बताई है वो सभी डेवलप और इम्प्लीमेंट करने के लिए हमें स्टैंड अलोन 5G network की ज़रूरत होगी। बिना स्टैंड अलोन 5G network के ये कोई भी टेक्नोलॉजी पॉसिबल नहीं है। तो दोस्तों, आने वाले कुछ साल टेक्नोलॉजी के लिहाज से देखे जाए तो बहुत ज़्यादा एक्साइटिंग होने वाले हैं और इंडिया में भी हमें जल्दी ही 5G technology देखने को मिल जाएगी।